नमस्कार बच्चों, सभी को चौथी कक्षा की नौवीं पाठ में स्वागत है। पाठ का नाम क्या है देखिए, स्वतंत्रता की ओर। ये स्वतंत्रता की ओर यानी क्या है? यानी आज़ादी की तरफ से। आज़ादी की तरफ से कुछ बातें हम अब सीखने वाले हैं। आप सबको मालूम है ना बच्चों, उन्नीस से पहले हमारे देश ब्रिटिश सरकार के अधीन में था। ये सबको मालूम है ना, क्योंकि हम पंद्रह अगस्त के दिन झंडा फहराते हैं ना। सो उससे पहले की हुई घटना को हम पाठ के रूप में अब पढ़ने वाले हैं। हर छोटे छोटे फैसलों पर हमेशा ब्रिटिश सरकार का ही राज चलता रहता था। उनसे हमारे देश के स्वतंत्र करवाने के लिए बहुत सारे लोग स्वतंत्र सेना ने अपनी तरफ से बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उनमें से अहम भूमिका निभाने वाले आदमी का नाम क्या है? अब हम उन्हीं के बारे में हम पाठ में पढ़ने वाले हैं। वो कौन है, कौन हो सकता है? या गांधी जी। गांधी जी के बारे में आप एक यात्रा के बारे में अब हम पढ़ने वाले हैं। अंग्रेजी लोगों का विरोध किस तरह करना है, कैसे करना है, अब हमारे पाठ में बताया गया है। उनका विरोध अहिंसा से करने के लिए हमें गांधी जी ने कहा था। वो एक लड़के के रूप में हमें, हाँ, एक लड़के की सहायता से हमें यहाँ हमारे पाठ में पढ़ाया गया है। उस लड़का का नाम क्या है? धनी। धनी नाम का लड़का से ये बात जुट गई है। देखिए आइए पाठ में, धनी को पता था कि आश्रम में कोई बड़ी योजना बन रही है। ओके, आश्रम यानी जहाँ गांधी जी रहता है ना, उसको आश्रम कहा गया है। उस आश्रम में एक योजना बना रहे हैं बहुत सारे लोग मिलके, यानी एक प्लान बना रहे हैं, पर उसे कोई कुछ ना बताता। उस लड़का को, धनी को कोई भी कुछ भी नहीं बोल रहे हैं। वे सब समझते हैं कि मैं नौ साल का हूँ, इसीलिए मैं बुद्धू हूँ। धनी अपने आप ही सोच रहा क्या है, वो लोग मुझे छोटा बच्चा समझ के, मैं नौ साल का हूँ ना, इसीलिए मुझे बुद्धू समझ रहा है, यानी मैं ना समझ सकूँगा बोल के समझ के मुझे कुछ भी नहीं बोल रहे हैं। पर मैं बुद्धू नहीं हूँ, मगर मैं बुद्धू नहीं हूँ, मैं सब कुछ समझता हूँ। धनी मन ही मन बड़बड़ाया। वह अपने आप आप से ही बोल रहे हैं, मैं बहुत ही बुद्धि हूँ, बुद्धू हूँ, बुद्धू नहीं हूँ, मैं बहुत ही अक्लमंद नहीं हूँ, मैं बहुत ही बुद्धिमान हूँ बोल के अपने मन में कुछ आपस में मन ही मन बोल रहे हैं।
धनी और उसके माता पिता बड़ी खास जगह में रहते थे। धनी और उनके माता पिता यानी धनी का परिवार कहाँ रहने वाला है? अहमदाबाद के पास महात्मा गांधी के साबरमती आश्रम में। अहमदाबाद में महात्मा गांधी का एक आश्रम है। उस आश्रम का नाम क्या है? साबरमती। साबरमती आश्रम में गांधी जी के साथ ये लोग रहने वाले हैं, जहाँ पूरे भारत से लोग रहने आते थे। यही लोग नहीं, गांधी धनी के परिवार ही नहीं, बहुत सारे लोग गांधी जी के साथ रहने के लिए भारत से आते थे। गांधी जी की तरह वे सब भी भारत की स्वतंत्र गांधी जी की तरह वे सब भी भारत की स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे थे। गांधी जी की तरह वे भी स्वतंत्रता के लिए लड़ने वाले थे। जब वे आश्रम में ठहरते तो चरखे पर, चरखों पर खादी का सूत काटते, भजन गाते और गांधी जी की बातें सुनते हैं। गांधी जी के साथ रहने वाले लोग क्या करते हैं? चरखों पर खादी का सूत का काम करते हैं, यानी थ्रेड से कच्चा दाग से कपड़े बुनने का काम, कपड़े सुनने का काम करते थे और उसके साथ भजन भी गाते थे, गांधी जी के बातें भी सुनते थे। उनके साथ रहने वाले ये लोग हमेशा करने वाले काम हैं। साबरमती में सबको कोई ना कोई काम करना होता है। साबरमती में रहने वाले लोग कंपलसरी कुछ ना कुछ काम करना चाहिए। उनमें से कुछ कामों के बारे में दिया गया है, देखिए। खाना पकाना, बर्तन धोना, कपड़े धोना, कुएं से पानी लाना, गाय और बकरियों का दूध दुहना और सब्जी उगाना। ये सारे क्या है? दूध दुहना बोले तो क्या है? दूध निकालना, गाय से दूध निकालना और बकरियों का पालन करना है और या फिर कपड़े धोना है, कुएं से पानी लेके आना है, ओके, खाना पकाना है, बर्तन धोना है। ये सारे काम एक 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 लोग एक एक तरह के काम करते रहते हैं। धनी का काम था बिन्नी की देखभाल करना। धनी ये तो नौ साल का लड़का है ना, इसीलिए उनका को इस तरह का काम दिया गया है, बिन्नी के देखभाल करना। ये बिन्नी कौन है? आश्रम की एक बकरी थी, आश्रम में रहने वाली एक बकरी थी, उनकी नाम क्या है? बिन्नी। धनी को अपना काम पसंद था क्योंकि वह छोटा लड़का है ना, जानवरों से खेलना, पालतू जानवरों से खेलना बच्चों को पसंद आता है ना, इसीलिए उनका काम उन्हें पसंद आया है। धनी को उससे बातें करना अच्छा लगता था। उस दिन सुबह धनी बिन्नी को हरी घास खिलाकर उसके बर्तन में पानी डालते हुए बोला, गन्नी को बिन्नी को खाना खिलाते समय, बिन्नी किस तरह का खाना खाता है? घास खाता है ना, घास खिलाते समय उससे कुछ बातें करता है। कौन? धनी। कोई बात जरूर है बिन्नी, वे सब गांधी जी के कमरे में बैठकर बातें करते हैं, कुछ ना कुछ बात है। सब लोग गांधी जी के पास बैठ के हमेशा बातें करते रहते हैं, कुछ ना कुछ ये लोग योजना बना रहे हैं, हमें नहीं बता रहे हैं। कोई योजना बनाई जा रही है, मैं सब समझता हूँ। मुझे ये लोग बुद्धू समझे हैं, मगर मैं नहीं, बुद्धू नहीं हूँ, मुझे सब कुछ समझ में आता है। ऐसा किससे बता रहा है लड़का? बिन्नी से बता रहा है। बिन्नी ने घास चबाते हुए सिर हिलाया। बिन्नी भी सुनने का जैसा ऐसा सिर हिलाते हुए घास खा रही है, जैसे कि वह धनी की बात समझ रही हो। बिन्नी भी कैसा हिलाया, जब धनी बात ये बात कहता समय किस तरह मुझे समझ में आया बोल के अपना सिर हिलाया है। धनी को भूख लगी। कूदती फांदती बिन्नी को लेकर वह रसोई घर की तरफ चला। धनी को भूख लगने पर माँ के पास जाने लगी। कैसे ये चले गया है? कूदती फूदती यानी jumping to leap over like that. कूदती फूदती बिन्नी को लेकर वहाँ रसोई घर की तरफ चले गए, क्योंकि उसकी माँ वहाँ रहती शायद। उसकी माँ चूल्हा फूंक रही थी और कमरे में धुआं भर रहा था। कि रसोई घर में चूल्हे से धुआं आता है ना, क्योंकि मिट्टी से बना हुआ चूल्हे से धुआं ही आता है ना। तो माँ, अम्मा क्या गांधी जी कहीं जा रहे हैं? उसने ऐसा अपने माँ से पूछता है। खांसते हुए माँ बोली, वे सब यात्रा पर जा रहे हैं। खांसते हुए यानी धुआं आए तो हमारे सांस ठीक से नहीं चलता है ना, खांसी आता है ना, खांसी होता है ना, खांसी से अपनी माँ उनको जवाब देती है। क्या है? यात्रा में जा रहे हैं बोल के जवाब देती है। यात्रा कहाँ जा रहे हैं? धनी ने सवाल किया और एक धनी ने सवाल किया है। तब उसने क्या यात्रा कहाँ जा रहे हैं? धनी ने सवाल किया। समुद्र के पास कहीं। अब सवाल पूछना बंद करो। ऐसे एक के बाद एक प्रश्न पूछने लगे तो माँ गुस्से में आकर अब सवाल करना बंद करो बोल के डांटती है। और जा, जाओ यहाँ से धनी। अम्मा जरा गुस्से से बोली, पहले मुझे खाना पकाने दो। अम्मा ऊंची आवाज़ में गुस्से से अपने बेटे को कहती है, क्या है, तुम यहाँ से पहले जाओ, मुझे खाना पकाने दो। ओके, ऐसा कहते हुए थोड़ी ऊंची आवाज़ में बोलती है, यानी गुस्से से बोलती है। धनी सब्जी की क्यारियों की तरफ निकल गया, जहां बूढ़ा बिंदा आलू खोद रहा था। अपने माँ के यहाँ से बाहर जाके कहाँ जाता है, सीधा कि किस ओर चलता है, क्यारियों की तरफ से, यानी सब्जियों सब्जियां उगाने वाली जगह को हम क्या कहते हैं, क्यारियाँ। वहाँ एक बूढ़ा बिंदा आलू खोद रहा था। एक बूढ़ा बिंदा नामक आदमी ने आलू को डिगिंग कर रहा था, यानी आलू को खोद रहा था। बिंदा चाचा, धनी उनके पास बैठ गया। धनी जाके बिंदा चाचा के पास बैठ जाता है।
आप भी यात्रा पर जा रहे हैं क्या? ओके, सब लोग यात्रा पे जा रहे हैं ना, आप भी यात्रा पे जा रहे हैं क्या बोल के पूछता है। बिंदा ने सिर हिलाकर मना किया, ना कहते हुए अपना सिर हिलाते हुए ना कह दिया है। उसके पीछे उसके कुछ बोलने से पहले धनी ने उतावले होकर पूछा, यानी जल्दीबाजी में वो, वो तुरंत जवाब भी ठीक से नहीं दिया, सिर हिलाते ही उसने प्रश्न के ऊपर एक एक प्रश्न पूछने लगा। कौन जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्या हो रहा है, ऐसे ही प्रश्न एक एक प्रश्न के ऊपर प्रश्न पूछता है, पूछते ही रह गई। तब बिंदा ने किस तरह का जवाब दिया है देखिए। बिंदा ने खोदना रोक दिया और कहा, बिंदा ने आलू को खोदना रोककर और कहने लगा है, क्या है, तुम्हारे सब सवालों के जवाब दूंगा, पर पहले इस बकरी को बांधो। ओके, थोड़ी देर इंतजार करो, जो तुम जितने प्रश्न पूछे हैं ना उन सारे प्रश्नों के उत्तर मैं दूंगा। इस पहले इस तुम सब सवालों के जवाब दूंगा। ओके, पहले इस बकरी को बांध लो बोल के कहता है। मेरे सारा, मेरा सारा पालक चबा रही है, तुम इस बकरी को बांधो नहीं तो मेरा पालक यानी स्पिनच है ना, पूरे स्पिनच को बकरी खा रही है बोल के बांधने के लिए कहता है। धनी बिन्नी को खींच कर ले गया और पास के नींबू के पेड़ से बांध दिया। धनी बिन्नी को ले जाके कहाँ बांधता है, नींबू के पेड़ से बांधता है। फिर बिंदा ने उसे यात्रा के बारे में बताया। बिंदा ने अब बिंदा चाचा ने धनी को यात्रा के बारे में बताने वाला है। गांधी जी और उनके कुछ साथी गुजरात में पैदल चलते हुए दांडी नाम की जगह पर समुद्र के पास पहुंचेंगे। गांधी जी और उनके कुछ साथियों ने पैदल चलते हुए गुजरात में पैदल चलते हुए दांडी नामक गांव की जगह पर समुद्र के पास पहुंचने के लिए वो लोग जा रहे बोल के बताता है। गांवों और शहरों से होते हुए पूरा महीना चलेंगे। ये पैदल की किस तरह चलेंगे, पैदल चले तो तुरंत ही नहीं पहुंचता है ना दांडी नामक गांव में, पूरे महीने पड़ेगा वहाँ तक जाने के लिए, वहाँ पहुँचने के लिए, ऐसा बताता है। दांडी पहुंचकर वे नमक बनाएंगे। दांडी पहुंचने के बाद वो क्या कहेंगे, क्या करेंगे, नमक बनाना शुरू करेंगे। नमक, धनी चौंक कर उठा, ये नमक क्या है बोल के, नमक क्यों बनाएंगे, वह तो किसी भी दुकान से खरीदा जा सकता है, ये नमक क्यों बनाना है, अगर हमें ज़रूरत है तो दुकान से खरीद सकते हैं ना, ऐसा फिर पूछता है। हाँ मुझे मालूम है, बिंदा हंसा, वो, वो तो मुझे मालूम है, हम खरीद सकते हैं, ऐसा कहते हुए उसने हंस पड़ता है। कौन, बिंदा चाचा। पर महात्मा जी एक की, महात्मा जी की एक योजना है।
मगर उसके लिए महात्मा जी का एक प्लान है, कार्य प्रणाली है। ये तो तुम्हें पता ही है कि वह किसी बात के विरोध में ही यात्रा करते हैं या जुलूस निकालते निकालते हैं ना। ये तो तुम्हें मालूम है ना, वह कोई भी काम करे, कुछ ना, ओके, कुछ ना कुछ उसके पीछे वजह रहता है। वो किस लिए करता है, आप सबको मालूम है ना। ओके, वो प्रदर्शन के रूप में क्यों जा रहे हैं, सबको मालूम है ना। ओके हाँ बिल्कुल सही, मैं जानता हूँ। वे ब्रिटिश वे ब्रिटिश सरकार के खिलाफ सत्याग्रह के जुलूस निकलते, निकालते हैं। ओके, मुझे मालूम है वो अहिंसात्मक कार्रवाई के लिए जुलूस के रूप में बाहर निकल रहे हैं, जिसने की, जिससे कि उनके खिलाफ लड़ सके और भारत स्वतंत्र हो जाए। इस, इस इससे उनसे लड़ाई करके, उनके खिलाफ अहिंसा से लड़ाई करके, सत्याग्रह के रूप में लड़ाई करके भारत को आज़ादी दिलाने के लिए कोशिश कर रहे हैं। पर नमक को लेकर विरोध क्यों कर रहे हैं? ओके, मगर ये नमक को लेकर वो लोग क्यों विरोध कर रहे हैं बोल के और एक प्रश्न पूछता है। यह तो समझदारी वाली बात नहीं है। ओके, गांधी जी ये तो सोच समझ के नहीं कर रहे शायद बोल के बोलता है। बिल्कुल धनी, क्या तुम्हें पता है कि हमें नमक पर कर देना पड़ता है? ओके, तुम्हारे समझ में ऐसा है ना? ओके, मगर तुम्हें मालूम है हम का नमक खरीदते समय हमारे नमक के ऊपर कर भी देना पड़ता है। कर यानी ये शुल्क, शुल्क भी यानी टैक्स के रूप में पैसे हमसे ले रहे हैं। कौन? ब्रिटिश सरकार लोग। इससे ही लड़ने के लिए हमारे गांधी जी ने पैदल दांडी ग्राम, गुजरात की, की दांडी ग्राम में जा रहे हैं। अच्छा, धनी हैरान रह गया। ये बात सुनते ही धनी शौक हो जाता है। नमक की जरूरत सभी को है, इसका मतलब है कि हर भारतवासी गरीब से गरीब भी ये कर देता है। बिंदा चाचा ने आगे समझाया है। सभी को मालूम है ना बच्चों, बिना नमक से हम सब्जी बनाए तो वह सब्जी हम ठीक से खा नहीं सकते हैं, वह स्वादिष्ट नहीं बनते हैं। इसीलिए कंपलसरी वो धनी हो या फिर वो गरीब हो, सबको क्या चाहिए? नमक चाहिए। उस नमक के लिए हमारे यहाँ तैयार करते हुए समुद्र की कड़वे पानी से बनाता है ना, वह का पानी कहाँ मिलता है? समुद्र से मिलता है। समुद्र के पास जाके ये लोग नमक बनाने के लिए पैदल चल रहे हैं। लेकिन ये तो सर सरासर अन्याय है। ओके, अब थोड़ा समझ में आ गया शायद किसको? धनी को। धनी की आंखों में गुस्सा था। किसके ऊपर गुस्सा आया था? ब्रिटिश लोगों के ऊपर गुस्सा आया था। हाँ, यह अन्याय है। इतना ही नहीं, भारतीय लोगों को, ओके, और और भी कुछ कह रहा है, देखिए। हाँ, यह अन्याय है, इतना ही नहीं, भारतीय लोगों को नमक बनाने की मनाही है।
महात्मा जी ने ब्रिटिश सरकार को कर हटाने को कहा, पर उन्होंने यह बात ठुकरा दी। सी एक एक बार नहीं, बहुत सारे बार ब्रिटिश लोगों को बता चुके हैं, पूछ चुके हैं हाँ, कर नमक के ऊपर कर हटाने के लिए, फिर भी वो लोग नहीं माने हैं, यानी वो लोग स्वीकार नहीं किए हैं। इसीलिए उन्होंने निश्चय निश्चय किया है कि वे दांडी चलकर जाएँगे और समुद्र के पानी से नमक बनाएँगे। इसीलिए वह निश्चय कर लिया है कि, निर्णय ले लिया है कि समुद्र के पास जाके नमक बनाने के लिए। एक महीने तक पैदल चलेंगे, धनी सोचकर परेशान हो रहा था। एक महीने तक पैदल चलना है तो बहुत ही मुश्किल का काम है ना, ये सोचकर धनी परेशान में पड़ गया था। गांधी जी तो थक जाएँगे, गांधी जी तो थक जाएँगे, वे दांडी बस या ट्रेन से क्यों नहीं जा सकते हैं, पैदल ही क्यों जाना है बोल के और एक प्रश्न पूछता है। क्योंकि यदि वे इस लंबी यात्रा पर दांडी का दांडी तक पैदल जाएँगे तो यह खबर फैलेगी, अखबारों में फोटो छपेंगी। इसी कारण वो कौन, गांधी और उनके साथियों ने पैदल चल रहे हैं। पर रेडियो पर रिपोर्ट जाएँगे, ओके, अखबारों में छपने के कारण पूरे देश में समाचार फैलेंगे तो सबको मालूम हो जाएगा ना, इसी कारण वह लोग पैदल चल रहे हैं। और पूरी दुनिया के लोग यह जान जाएँगे कि हम अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे हैं। और पूरे लोग दुनिया भर में नहीं, प्रपंच में, दुनिया में पूरे लोग, हमारे भारत देश में ही नहीं, दुनिया में रहने वाले पूरे लोग ये बात जान लेंगे क्या है, हम स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे हैं। और ब्रिटिश सरकार के लिए यह बड़ी शर्म की बात होगी। नमक के ऊपर टैक्स डाल के हमसे ले रहे हैं ना, ये सब सब लोगों को मालूम हो जाएगा ना, ये हो मालूम होने होते ही सब वो लोग ब्रिटिश के लोग शर्मिंदा से महसूस होंगे ना, यही बात सोच के वो लोग ऐसा करने जा रहे बोल के बताता है। गांधी जी बड़े ही अक्लमंद है, है ना, धनी की आँखें चमकी। ये बातें सुनने के बाद गांधी जी की गांधी जी की बातों उनके सोच को सोच के हमारे धनी जी एकदम खुश हो जाता है। बिंदा ने हंसकर कहा, हाँ वह तो है ही। Okay, however he is intelligent only like that he said. दोपहर को जब आश्रम में थोड़ी शांति छाई, धनिया अपने पिता को ढूँढने निकला। वह एक पेड़ के नीचे बैठकर चरखा काता रहे थे। बिंदा ने हंसकर कहा, ओके, कहने के बाद दोपहर में यानी आफ्टरनून के समय आश्रम में थोड़ी शांति छा गई थी, यानी पूरे लोग एक जगह पे नहीं थे। तब धनी अपने पिता को ढूँढने निकला। वह एक पेड़ के नीचे बैठकर चरखा खाता रहे थे। जब दोपहर में अपने पिता के लिए ढूंढा तो पिताजी कहाँ मिले हैं? अपने पिताजी एक पेड़ के नीचे बैठकर चरखी का काम कर रहे हैं, यानी सूत का काम कर रहे थे। पिताजी, क्या आप अम्मा, आप और अम्मा दांडी यात्रा पर जा रहे हैं? धनी ने सीधे काम की बात पूछी। सीधा अपने पिताजी के पास जाके पूछता है, आप और माँ दोनों दांडी यात्रा में जा रहे हैं बोल के पूछता है। पूछे तो मैं जा रहा हूँ, तुम और अम्मा यही रहोगे, मैं अकेले जा रहा हूँ, तुम दोनों यही आश्रम में रहने वाले हैं बोल के बताता है। मैं भी आपके साथ चल रहा हूँ, मैं भी आपके साथ आता हूँ बोल के मांग पूछता है। बेकार की बात मत करो धनी, ओके, थोड़ा ऊँची आवाज में बोलता है, तुम तो छोटा लड़का है ना बोल के ऐसा कहता है। तुम इतना लंबा नहीं चल पाओगे, वो बहुत ही दूर है ना, एक महीने तक पैदल चलना है ना, उतना समय तुम नहीं चल पाओगे बोल के अपना पिताजी कहता है। आश्रम के नौजवान ही जा रहे हैं, आश्रम में जितने लोग नौजवान हैं वही लोग जा रहे हैं बोल के बताता है। धनी ने हट पकड़ पकड़ ली, मैं नौ साल का हूँ और आपसे तेज दौड़ सकता हूँ, मैं बहुत ही छोटा नहीं हूँ, मैं नौ साल का लड़का हूँ, आपसे भी मैं तेज दौड़ सकता हूँ बोल के अपने पिताजी से कहता है। धनी के पिता ने चरखा ले रोक कर बड़े धीरज से समझाया। धनी के पिताजी ने चरखा रोक कर, यानी चरखा का में सूत का काम कर रहा है ना, उस काम को रोक के उससे समझाता है, यानी धैर्य से उसको समझाता है। क्या है, सिर्फ वे लोग जाएँगे जिन्हें महात्मा जी ने खुद चुना है। ओके, महात्मा जी जिन लोगों को चुनता है वही लोग जाने के लिए तैयार होना है, सबको मना करेंगे वो बोल के बताता है। ठीक है, मैं उन्हीं से बात करूंगा, वह जरूर हाँ कहेंगे, धनी खड़े होकर बोला और वहां से चला चल दिया। गांधी जी को पूछने के लिए वहां से चला जाता है। गांधी जी बड़े व्यस्त रहते थे, गांधी जी हमेशा काम में लगा हुआ रहता था ना, इसीलिए उनको मिलना उन, उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। उन्हें अकेला पकड़ पाना आसान नहीं था। गांधी जी को अकेला मिलना आसान नहीं था। तब इन्होंने क्या करता है गांधी जी, ओके, तब इन्होंने क्या करता है देखिए, पर धनी को वह समय मालूम था जब उन्हें बात सुनने का समय होगा। रोज सुबह वह आश्रम में पैदल घूमते हैं।
गांधी जी उनको अकेला कब मिलेगा? सुबह पैदल वॉकिंग के लिए जाता है ना, तभी उनको मिल सकते हैं अकेला। तो उन्होंने क्या किया है, धनी ने क्या किया है? अगले दिन जैसे ही सूरज निकला, धनी बिस्तर छोड़कर गांधी जी को ढूँढने निकला। वे गौशाला में गायों को देख रहे थे। जब सुबह सूरज निकला तब तुरंत गांधी जी को देखने के लिए जाता है, गांधी जी को मिलने के लिए जाता है। मगर गांधी जी कहाँ जा रहे हैं? गौशाले में गायों को देखने के लिए गए थे। फिर वहाँ सब्जी के बगीचे में मटर और बंदर गोभी की देखते हुए बिंदा से बात करने लगा। सीधा गौशाला से कहाँ गए हैं वो? सब्जी के बगीचे में मटर और बंदर गोभी देखते हुए बिंदा से कुछ बातें कर रहे हैं। यानी पी, मटर बोले तो क्या है पी, और बंदर गोभी बोले तो क्या है कैबेज। इन सारे सब्जियों को देखते हुए बिंदा से कुछ बातें कर रहे थे। धनी और बिन्नी लगातार उनके पीछे पीछे चल रहे थे। धनी और बिन्नी दोनों उनके पीछे करते चल रहे थे। अंत में गांधी जी अपनी झोंपड़ी की ओर चले। Finally he went into the his hut. बरामदे में चरखे के पास बैठकर उन्होंने धनी को पुकारा, यहाँ आओ बेटा। धनी दौड़कर उनके पास पहुँचा। बिन्नी भी साथ में कूदती हुई आई। धनी के साथ बिन्नी भी उनके पास ही है। तुम्हारा क्या नाम है बेटा? धनी बापू। और यह तुम्हारी बकरी है? ये तो तुम्हारी बकरी है, तुम्हारे साथ ही दिख रहे हैं ना बोल के पूछता है। तब जी हाँ, यह मेरी दोस्त बिन्नी है जिसका दूध आप रोज सुबह पीते हैं। हाँ, ये तो मेरे दोस्त है, आप हर रोज इसका दूध ही पी रहे हैं। धनी गर्व से मुस्कुराया, मैं इसकी देखभाल करता हूँ। ये बातें करते समय मुस्कुराते हुए गांधी जी को बताया गया है, मैं ही इसकी देखभाल करता हूँ बोल के। बहुत अच्छा, गांधी जी ने हाथ हिलाकर कहा। अब यह बताओ धनी की तुम और बिन्नी सुबह से मेरे पीछे क्यों घूम रहे हो? अब तुम बताओ, तुम दोनों मेरे पीछे क्यों पड़ रहे हो बोल के। मैं आपसे कुछ पूछना चाहता था। धनी थोड़ा घबराया जब ये बात बताते समय ही कंफ्यूज्ड लिटिल बिट। क्या मैं आपके साथ दांडी चल सकता हूँ? Shall I come along with you Dandi place like that he asked. हिम्मत करके उसने कह डाला। Okay, with courage he asked to him. Gandhi ji मुस्कुराए। जब उसने पूछा उसको तब गांधी जी हंसता है। तुम अभी छोटे हो बेटा, दांडी तो बहुत दूर है। तुम तो बहुत ही छोटे हैं ना, दा, दांडी यहाँ नहीं है, बहुत ही नज़दीक नहीं है, बहुत दूर है।
तुम ओके तुम्हारे पिता जैसे नौजवान ही मेरे साथ चल पड़ेंगे पाएँगे। छोटे लोग मेरे साथ नहीं आएँगे। तुम्हारे पिताजी जैसे नौजवान ओनली यानी नवयुवक ओनली मेरे साथ चलेंगे। पर आप तो नौजवान नहीं है, धनी बोला, आप नहीं थक जाएँगे। धनी तब क्या बोलता है, आप तो नौजवान नहीं, यानी गांधी बापूजी किस तरह था तब? बूढ़ा आदमी के तरह है, इसीलिए उसने ऐसा पूछा था। मगर आप चल रहे हैं ना, आप नहीं थकेंगे क्या बोल के पूछता है। मैं बहुत अच्छे से चलता हूँ, गांधी जी ने कहा। मैं बहुत अच्छे से चलता हूँ। मैं भी बहुत अच्छे से चलता हूँ, धनी भी अट गया। जब गांधी जी ने ऐसे बोला, मैं धनी भी वही बात पे जिद हो गई थी, हो गया था। तब मैं भी ओके धनी भी अट गया। और उसके बाद देखिए, हाँ ठीक बात है, कुछ सोचकर गांधी जी बोला, okay okay like that he said and मगर एक समस्या है। ओके एक यहाँ तो तुम्हें आना है तो एक मुश्किल है, एक प्रॉब्लम है। वो क्या है, अगर तुम मेरे साथ जाओगे तो, अगर तुम मेरे साथ आओगे तो बिन्नी को कौन देखेगा? ओके बकरी को कौन देखेगा? इतना चलने के बाद मैं तो कमज़ोर हो जाऊंगा, मैं इतना महीने तक चल के आ जाऊंगा ना, मैं बहुत ही कमज़ोर हो जाऊंगा ना, इसीलिए जब मैं वापस आऊँगा तो मुझे खूब सारा दूध पीना पड़ेगा, जिससे कि मेरी ताकत लौट आए। जब मैं फिर वापस लौटता हूँ ना, तब मुझे बहुत ही ताकत चाहिए ना, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा दूध पीना है ना, उसके लिए तुम्हारे बकरी का दूध चाहिए ना, इसीलिए तुम बकरी का देखभाल करना है ना। तो हम ये बात तो ठीक है, बिन्नी तभी खाती तभी खाती है जब मैं उसे खिलाता हूँ। हाँ ये तो सही है, बिन्नी जब मैं खिलाती हूँ खिलाता हूँ तभी वो खाता है, नहीं तो कुछ भी नहीं खाता है। धनी ने प्यार से बिन्नी का सिर हिलाया, फिर सिन्नी का सिर हिलाते हुए ये बातें कह चुका है। फिर और से और सिर्फ मैं जानता हूँ कि इसे क्या पसंद है और मैं मैं हूँ अकेला, इसको क्या चाहिए जानता हूँ। बिल्कुल सही, तो क्या तुम आश्रम में रहकर मेरे लिए बिन्नी की देखभाल करोगे? ओके ये तो बहुत ही अच्छी बात है, इसीलिए तुम आश्रम में रहकर मेरे लिए देख बिन्नी की देखभाल करोगे बोल के पूछता है। कौन? गांधी जी बिन्नी धनी को पूछता है। गांधी जी प्यार से ऐसे बोले तो वो क्या कहता है, धनी क्या कहता है, जी हाँ करूँगा। धनी बोला, बिन्नी और मैं आपका इंतज़ार करेंगे। Okay however he accepted Gandhi ji words, यानी गांधी जी की बात वह मान लेता है। इस कविता को सुभद्रा सेन गुप्ता जी ने लिखा है, मगर हिंदी में अनुवाद किसने किया है? मनीष चौधरी जी ने किया है। ओके सब लोगों को समझ में आ गए ना बच्चों?
धन्यवाद चिल्ड्रन।